इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों, जहां पर एक एक करके चलेंगे तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में दोस्तों बने रहिएगा। सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार जानना आप सभी दोस्तों के लिए बेहद ही जरूरी है। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और Rahul Gandhi के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा हैशटैग we support India. दरअसल दोस्तों पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, आजकल हमारे देश में आखिर हो क्या रहा है। देश में आपातकाल जैसे हालात बनाए जा रहे हैं जब विपक्षी नेताओं की जासूसी की जा रही हो, सीबीआई ईडी का दुरुपयोग कर विपक्षी नेताओं को जेल में डाला जा रहा हो और वहीं अब इन नेताओं को आईफोन एप्पल से चेतावनी मिली है कि वे राज्य या सरकार के निशाने पर हैं। सभी को इस तरह के मैसेज अलर्ट यहां पर एप्पल की तरफ से भेजे गए हैं और यहां पर कई दिग्गज नेताओं के आईफोन को हैक करने की कोशिशें की जा रही हैं, जिनमें यहां पर बताते चले नाम है अखिलेश यादव, उद्धव ठाकरे गुट की सांसद प्रियंका चतुर्वेदी, कांग्रेस के नेता पवन खेड़ा, टीएमसी की सांसद महुआ मोइत्रा, कांग्रेस की सुप्रिया श्रीनेत और कांग्रेस के ही शशि थरूर। और ये सरकार अब राइट टू प्राइवेसी के साथ में खिलवाड़ कर रही है और इसके साथ ही इस पर हमारे देश के सुप्रीम कोर्ट को तुरंत संज्ञान लेना चाहिए। ये निजता का पूरी तरह से हनन है। पहले भी पेगासस स्पाईवेयर का मुद्दा देश में उठा था, लेकिन सरकार की तरफ से उस पर कोई ठोस जवाब नहीं दिया गया और अब एक बार फिर से विपक्षी नेताओं की जासूसी करने का मामला यहां पर सामने निकल के आया है। ये दोस्तों यहाँ पर एक बहुत ही गंभीर विषय है। अपनी राय भी जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। एक और अपडेट आ रही है। महिला पहलवानों के आरोपों के बाद बृजभूषण ने कोर्ट में ऐसा बयान दे दिया है कि जज साहब यहां पर आग बबूला हो गए। बृजभूषण के वकील बोले, आप सुनवाई ही नहीं कर सकते हैं। क्या है पूरी खबर बताते चलें। भाजपा के सांसद बृजभूषण शरण सिंह ने कथित उत्पीड़न मामले में कोर्ट में एक बड़ा दावा किया है। उन्होंने सुनवाई को लेकर के दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट के अधिकार क्षेत्र पर ही सवाल उठा दिए हैं। जी हां दोस्तों, उन्होंने दावा किया है कि कृत्य देश में हुआ ही नहीं है, इसलिए ये अदालत पूरे मामले पर सुनवाई ही नहीं कर सकती है, जिस पर जज साहब भड़क गए और बृजभूषण के वकील को बड़ी चेतावनी दे दी है और कहा है कि अगर आपने ऐसा बयान या हलफनामा दूसरी बार यहां पर दिया तो आपको यहां से सीधे कोर्ट से जेल भेज दिया जाएगा। दरअसल दोस्तों बताते चलें, इससे पहले दिल्ली पुलिस ने अपनी पूरी जांच में बृजभूषण को दोषी बनाया और यहां पर चार्जशीट में बृजभूषण को एक दोषी के तौर पर दिल्ली पुलिस ने दिखाया, जिसके बाद पूरे मामले पर किसी भी वक्त यहां पर बृजभूषण को सजा सुनाई जा सकती है कोर्ट की तरफ से। तो वहीं एक और बड़ी खबर बताते चलें, कांग्रेस के नेता Rahul Gandhi लगातार मोदी सरकार पर हमलावर हैं और Rahul Gandhi मोदी के मित्र गौतम अडानी पर भी लगातार हमलावर रहते हैं और अडानी को जो यहाँ पर सरकार मदद करती है, वो भी मुद्दा लगातार Rahul Gandhi उठाते रहते हैं। इन सब के बीच में यहाँ पर Rahul Gandhi ने एक ऐसा बयान दे दिया है कि जिससे भाजपा से लेकर के उनके मित्रों में हड़कंप मचा है। जी हाँ दोस्तों, Rahul Gandhi ने कहा कि दिल्ली में हमारी सरकार बनते ही अडानी का पैसा भी गरीबों में बांट दूँगा। ये यहाँ पर Rahul Gandhi ने बयान दिया है, जिसके बाद भाजपा पूरी तरह से बौखलाई हुई नजर आ रही है। दोस्तों, कुछ आंकड़े आप लोगों को बताते चले। साल 2000 में अडानी की संपत्ति केवल 3300 करोड़ रुपए थी, जो कि आज की तारीख में 16 लाख करोड़ से भी ज्यादा की हो गई है। और ये दौलत यहाँ पर गौतम अडानी ने देश के बंदरगाह, हवाई अड्डे और जमीन लूट करके कमाई है। देश और जनता को असली खतरा परिवारवाद से नहीं बल्कि मोदी जी के दोस्तवाद से है। ये यहाँ पर Rahul Gandhi की तरफ से बड़ी खबर आई है। दोस्तों, अगर आप लोग भी Rahul Gandhi के बयान से सहमत है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपना समर्थन दर्ज करवाइएगा। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। CJI D Y चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में पाँच जजों की संविधान पीठ कर रही है चुनावी बॉन्ड योजना पर सुनवाई। भाजपा को लग सकता है बेहद ही बड़ा झटका। मोदी सरकार में हड़कंप मचा है। पाँच हजार करोड़ से भी ज्यादा का खुलासा CJI के सामने किया गया है। CJI भी सुन करके हैरान हुए हैं। पूरी खबर बताते चलें, मोदी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दायर किया और कहा कि आम जनता को यह जानने का हक नहीं है कि राजनीतिक दलों को चंदा आखिर कहां से आ रहा है, किसने दिया है, जिस पर सुप्रीम कोर्ट यहां पर हलफनामा देख करके ही भड़क गया और कहा कि आप आखिर ये कैसे कह सकते हैं। दरअसल दोस्तों, यहां पर मोदी सरकार पर आरोप लगा कि चुनावी बॉन्ड का इस्तेमाल राजनीतिक व्यवस्था में अवैध धन को सफेद करने के लिए यहां पर किया जा रहा है। पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा और वहीं आप लोगों को बताते चलें, चुनावी बॉन्ड पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई जारी है। भाजपा को पांच सालों के अंदर ही पांच हजार करोड़ की यहां पर फंडिंग हुई है, जिसका कोई भी अता पता नहीं है। मोदी सरकार नाम भी नहीं बताना चाहती है कि आखिर ये पैसा किसका है, कहां से आया। पूरे मामले पर प्रशांत भूषण ने कहा है कि यह भारत के लोकतंत्र से जुड़ा मामला है और इसका निपटारा आम चुनाव से पहले किया जाए। CJI ने इस पर हामी भरी है। एक और बड़ी खबर बताते चलें, केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर के खिलाफ में केस दर्ज किया गया है। सोशल मीडिया पर नफरत फैलाने का आरोप लगा है। मोदी के मंत्री की अब बढ़ेंगी मुश्किलें। जी हां दोस्तों, खबर की तरफ बढ़ते हैं। केरल पुलिस ने नफरत फैलाने वाला प्रचार करने के आरोप में केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर के खिलाफ में मामला दर्ज किया है। दरअसल दोस्तों, एफआईआर में कहा गया है कि मोदी के मंत्री ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर नफरत फैलाने का काम किया है, जिसके बाद अब केरल पुलिस ने उन पर एक्शन लेते हुए एफआईआर दर्ज की है और नफरत फैलाने का आरोप लगाया है और जल्द ही अब केरल पुलिस दिल्ली रवाना होगी। मंत्री को भी गिरफ्तार कर सकती है केरल पुलिस पूरे मामले में। इस वक्त की ये लेटेस्ट अपडेट आई दोस्तों, एक और अपडेट आप लोगों को बताते चलें।
ईडी के समन के बाद आम आदमी पार्टी चिंतित नजर आ रही है। कहा, केजरीवाल को गिरफ्तार कर सकते हैं ये लोग। जी हां दोस्तों, बड़ी खबर बताते चलें, आम आदमी पार्टी के मुखिया और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को कथित दिल्ली उत्पाद शुल्क नीति मामले में ईडी से समन मिलने के बाद सियासी गलियारों में हड़कंप मचा है। आम आदमी पार्टी ने कहा है कि दो नवंबर को ईडी अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर जेल में डाल देगी, इसलिए क्योंकि पीएम नरेंद्र मोदी केजरीवाल से डरते हैं। यहां पर बताते चलें, केजरीवाल सरकार में मंत्री आतिशी ने प्रेस वार्ता कर कहा है कि अरविंद केजरीवाल को 2 नवंबर को ईडी गिरफ्तार कर लेगी। भाजपा पूरी तरह से डरी हुई है, जब से इंडिया गठबंधन बना है और आम आदमी पार्टी उसमें शामिल हुई है, तब से ये लोग हमारे नेताओं को टारगेट कर रहे हैं। ये यहाँ पर दोस्तों आम आदमी पार्टी ने काफी चौंकाने वाला खुलासा किया है कि 2 नवंबर को भाजपा की ईडी यहाँ पर गिरफ्तार कर सकती है दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को। इससे पहले संजय सिंह, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन जैसे दिग्गज नेता पहले ही ईडी की हिरासत में हैं। ये यहाँ पर खबर आई है दोस्तों। एक और अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। केंद्र राजनीतिक फायदे के लिए कर रहा है एजेंसियों का दुरुपयोग, चुनाव में यह दांव उल्टा पड़ेगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भड़के हैं केंद्रीय एजेंसियों के इस्तेमाल करने पर। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने भाजपा नीत केंद्र सरकार पर राजनीतिक लाभ के लिए जांच एजेंसियों का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया और कहा कि भाजपा का यह दांव चुनाव में उसके लिए उल्टा ही साबित होगा, क्योंकि लोग अब चीजें समझ चुके हैं। जनता सब कुछ जानती है कि भाजपा चुनाव के टाइम पर ही केंद्रीय एजेंसियों को आगे क्यों करती है। ये केंद्रीय एजेंसियां तो भाजपा के लिए एक तरह से प्रचार करती हैं, लेकिन जनता अब भाजपा को सबक सिखाने वाली है। ये यहां पर राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत का कहना है। जबरदस्त तरीके से भड़के हैं केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग के मुद्दे पर। ये यहां पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे दोस्तों जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।